जै हिन जै बर्द सातियो मेरा नाम है जीत फोजी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल होम स्पोर्ट्स के अड़मी तो साम भीवानी सातियो आज मैं आपको जो फर्स सेशन की बर्तियों के बारे में बताऊंगा जो कि आपको पता है आका भी लास्ट दिसंबर तक चलने वाली हैं ये पहले सेशन की दोर की बर्तिया है और इनका लास्ट अग्जाम 15 जनवरी को उने वाला है ये पहले सेशन की बर्तियां कम्प पहला सेशन की जो बरतियों में आपको पता दिया कि सभी सेंटरों में बरतियां चल रही हैं, हमने वीडियो डाले हैं, आज मैं जो बताने वाला हूं वो जो अभी बचे वे महीने हैं, नौंबर और दिसंबर में जो बरतियां आउंगे उनके बारे में बताऊंगा, तो हमार पहली बार हमारे चैनल पर लाइक और सब्सक्राइब करवा दें हमारे चैनल को, और दोस्तों हमारे चैनल पर फेक जानकारी नहीं मिलती, मैं फोजी आदमी हूं, तो जो भी हैं पूस्तास करने के बाद ही हम वीडियो बनाते हैं, तो अब बात करते हैं साथियों, जो ये बरती होने वाली है, ये बरती एसी सेंटर नोर्थ के अंदर होने वाली बैंगलोर, ठीक है साथियों, ये बरती एक नॉंबर 2022 से शुरू होगी, यहां पर आगे तक चलेगी ये बरती, और यहां पर ये रिजरो कटेगरी की बरती, यानि ये ये यूनिट एड़कॉर्टर तो यहां पर ये जा सकते हैं बरती के लिए, अब मैं बताऊंगा आव साथियों, ये बरती कब शुरू होने वाली है, और कौन-कौन इस बरती में जा सकते हैं, तो एक नॉंबर से ये बरती शुरू हो जाएगी साथियों, यहां पर जो बरती के लिए जो भी जाएंगे, लिए और अगनीवी ट्रेड मेन के लिए जो बरती देखेंगे और ट्रेड मेन में भी क्या वासर मैन है ड्रेसर है मैस कीपर और आउस कीपर के लिए यहां पर बरती है तो यहां पर यह जो होने वाले इन सब का डिटेल से बता रहा हूं तो पलीज चैनल को द्यान से सुन लेना अभी जो भी बताया जा रहा है आपको आपके काम आएगा तो यहां पर जो भी बरती जाने वाले हैं जो ड्राइवर एमटी जीडी के लिए बरती देखेंगे और ट्रेड मेन के लिए वो शिरफ ओनली वार् बरती देखने के लिए बाकी आल इंडिया के जो रिलेशन के बच्चे वो उनके लिए अब की बार बरती नहीं है यहां पर दूसरा जो आल इंडिया के स्पोर्ट्स के बच्चे हैं वो शिरफ ड्राइवर एम्टी ट्रेड में बरती देख सकते हैं और वो स्पोर्ट्समेन की बरती देख सकते हैं और स्पोर्ट्स मैन में भी क्या-क्या है यहाँ पर हैंड बोक्सिंग, एटलैक्टिस है, कबड़ी है, रैसलिंग है, फैंसिंग है, क्रोस कंट्री है, किर्केट है और उसके बाद में पॉलो है और एक गेम हो रहा है यह साथ यह देख लेना चार्ट म तो यहां पर All India All State की बरती Open Category की तो जो Game के बच्चे हैं वो यहां पर यह जा सकते हैं और जो Driver MT और Trade Man में बरती देखेंगे वो Only Relation के बच्चे हों वो भी ASC के बच्चे हो North और South दोनों Relation के बच्चे बाकी Relation के बच्चे यहां पर GDMN में बरती नहीं देख सकते तो अब की बार यह बरती के लिए चार्ट आया है और यह हमने वीडियो डीटेल से डाल भी दिया है बाकी आप देख लेना साथियो यहां पर कौन कौन जा सकता कौन को नहीं मैंने बता दिया तो हमारे चैनल को लाइक और सबस्क्राइब करें बाकी अगले सेंटर की बात करते हैं अभी साथियो अब बात करते हैं Relation की बरती यह भी UHQ Enrollment Trally है और यह बरती होने वाली है साथियो RVC Center and College Merit Kent के अंदर और Merit Kent उतर परदेश के अंदर है और यह बरती सुरू होगी 26 November 2022 से इसके लिए हमने डिटेल में वीडियो भी बनाया साथियो और यह बरती सिरफ एक ही ट्रेड के होने वाली यहाँ पर Soldier Technical Nursing Assistant Veterinary की और यहाँ पर जो है यह 17 से 25 साल उमर इलेक्सेशन भी दिया गया है यहाँ पर और 26 November 2022 से बरती सुरू होगी एजुकेशन हमने वीडियो में बता रखिया वीडियो में जाकर डेटेल से देख लेना इसके लिए एज कटोब बता देता हूं मैं एक अक्तूबर 1997 से एक अप्रेल 2005 के बीच आपकी एज होनी चाहिए यहाँ पर यह एज रिलेक्सेशन यहाँ पर दिया गया साथियो और इसमें सभी सेंटरों के आर्मी के जितने भी सेंटर सभी सेंटरों के बच्चे यहाँ पर बरती देख सकते हैं जिनके उमर भी हो गई है लेकिन उनके पास साइंस साइड से पलस टू हो नी चाहिए साइन्स पलस टू में बाइलोजी हो साइन्स साइड में या फिर बोटनी या जूलोजी हो सब्जेक्ट हो वो ही देख सकता नर्शिंग एसिस्टेंट की बरती तो बेस्ट अब लग साथियो अब बात करते हैं साथियो ये भी एक यूज की इंरॉल्मेंट आ यूनिट एड़ क्वाटर कोटा की बरती है और यह जो बरती होने वाली है यह एमसी सेंटर एंड कोलेज लखनव के दवारा की जाएगी यह रैली है एक नॉंबर से पांच नॉंबर 2022 के बीच चलेगी यहां पर एक ही ट्रेड की बरती होगी वो है सोल्जा टेक्निकल नर्शिंग असिस्ट की तो जो भी मेरे वाई हैं उनको बता देते हैं इसके लिए हमने अपने चैनल पर डिटेल शे वीडियो बनाकर डाला हुआ है जो भी भाई नहीं समझ में आता वीडियो देख लेना बाकि हम भी आमयस एए उपको बढ़ती है कि ट्रेड के होने वाली है वह आपको बता द सकते हैं और यहां पर भी आपको एज रिलेक्सेशन दिया गया है साड़े सत्रा से पच्छी साल उमर वाले यहां पर बच्चे जा सकते हैं तो सभी के लिए और वो ही है साथियों आपको बता दें जो एजुकेशन है वो साइंस साइड से पलस टू होना चाहिए बच्चा वह यहां पर एज रिलेक्सेशन अब की बार ही दी गई अगली बार से 23 साल ही रहेगी तो आपका फिजिकल पीम्टी पीम्टी सब हो जाएगा यहां पर एक से पांच नॉम्बर के बीच 2022 को तो जो साथी जाने वाले हैं यहां पर वो जा सकते हैं इनके लिए आप ज़्यादा डिटेल में जानना चाते ता हमारे चैनल पर उसका डिटेल से वीडियो वो भी देख लेना लेकिन इसमें परी रजिस्टेशन आपने किया और नहीं किया जिसने किया है वो ही जा सकता है उस वीडियो में सब कुछ बता रख्या डिटेल में आप देख लेना हमारा वीडिय जो भी मेरे बूतपूरों सेनिक भाई हैं एक्स औरिशमेन हैं उनके लिए भी यहां पर बरती है 137 137 CETF बटालियन है पार्देशिक सेना की टिटोरियल आर्मी जो है पार्देशिक सेना टीये की बरती यहां पर 39 गोर्खा राइफल्स में बरती है जो भी भाई है फोजी भाई है उनके लिए यहां पर बरती होने वाली भाई फोजी भाई हो जो रिटायर हो गए है उनके लिए लेकि रिटायर्मेंट के पांच साल के अंदर ही होना चाहिए जिसको पांच साल से ज़्यादा है वो नहीं जा सकता इस बरती में जो फोजी भा तो अभी मैं बता देता हूं साथियों ये 137 137 CTF बटालियन पार्देशिक सेना 39 गोर्खार आइफल्च में 15 नॉवंबर 2022 से 19 नॉवंबर 2022 तक मेजर ध्यांचंद स्टेडियम है निव चानि पर यागराज के अंदर बूत प्रो सैनिकों के लिए बरती है जो कि 5 साल के बितर शेवा निर्वीत हुए हैं उनके लिए निमिली खित पदों पर बरती की जाएगी यहां पर कनिष्ट अदिकारी के लिए 6 पद हैं सिपाई सामने डूटी के लिए जीडी के लिए 40 पद हैं और ट्रेड मैन वरक के लिए जिसमें कलरक के लिए 2 पद हैं उपकरण मरमत के ल और मेडिकल प्रिक्षन के लिए पहुँचें पुष्टाच के लिए नंबर दिया गया साथियो 0-532-221-907 इस नंबर पर आप बरती के लिए डिटेल से जानकारी ले सकते हैं जो भी फोजीब आई हैं यहां पर जा सकते हैं साथियो अभी आपको बता देते हैं एक और ब सेंटर किर्की पुना के दवारा की जाएगी बरती और यह एक नॉंबर से 30 नॉंबर तक यह बरती चलेगी इसका भी डिटेल वीडियो हमने बना रख्या साथियो एक नॉंबर को यहां पर जो अगनिवीर जीडी के लिए 6 जो एमेंडर हैं उनके लिए यहां पर PFT PMT होग दो नॉंबर 2022 को अगनिवीर सोलजर जीडी मराठा के लिए और तीन नॉंबर 2022 को अगनिवीर सोलजर जीडी OIC अधर इंडियन कास्ट जो होन के लिए यहां पर वो होगा जो भी बाई हैं यह पाँ जीरो पांसो आउर्स सुबह 5 बजे से 8 बजे के बीच में आपका जो फि इजिनियर गुरूप सेंटर किरकी पुना में और एक नॉंबर से 30 नॉंबर तके बरती चलने वाली है इसकी जादा डिटेल के लिए हमने वीडियो बना के डाल रख्या साथियो वो देख सकते हो बाकी इसमें कौन-कौन जा सकता कौन-कौन नहीं इसमें सभी सेंट्रों के रिलेशन के बच्चे जा सकते हैं जो भी जीडी में बरती देखना चाहते हैं उमर आपको पता ही है अब की बार के लिए है 17-23 साल है साथियो अब आपको साथियो बताते हैं एक और बरती है यहाँ पर यह ट्रेड मैन की भी है गेम के बच्चों के लिए भी बरती है और अ यह बरती होने वाली 7-23-23-22 के बीच में और यह सेंटर है आपका कुमाउरेजमेंट सेंटर रानिखेत रानिखेत तु देरा दून के पास सहसातियो उत्राखंड के पास में उत्राखंड में अब बात करते हैं आपको बता देते हैं कि सातियो सक्रीनिंग और अगनिवीर जर्नल डूटी के लिए जो आल डिस्टी को वुत्राखंड जितने वी उत्राखंड के जिले हैं सभी के लिए जो रिलेशन के बच्चे हैं उनके लिए सात नौंबर को यहाँ पर पीफटी और पीमटी होगा फिजिकल और आपका मेजरमेंट टेस्ट होगा उसके बाद यहां पर अगनीवी जर्नल डूटी के लिए ओनली उत्रपरदेश, मद्देपरदेश, अरियाना, राजस्तान, दिल्ली, बियार, जारखंड, छतिशगड और एनिस्टेट्स, नौर्थिस्ट के स्टेट्स हैं जो एनिस्टेट्स हैं नौर्थिस्ट के तो उन के लिए यह यहां पर यह बरती है और वो भी लिम्टिड कास्ट के लिए है यहां पर यह नहीं कि यह रिलेशन के बच्चे सभी नहीं जा सकते इन स्टेटों के भी वो अमारा एक वीडियो हमने अपने यूटूब चैनल पर डाल रख्या साथी हो देख लेना बाकि आप गुगल पर भ बच्चों के लिए जीडिकी बरती है उसके बाद सात्यों आपको नोंबर को जो फिट हो जाएंगे उनके डोकोमेंट चेक होंगे दस नौंबर को इन स्टेटों के उसके बाद 11 नौंबर 2022 को ट्रेड मैं के लिए बरती है हाँ अब यह यहां पर जा सकते हैं सात्यों कोई बी रिलेशन का बच्चा है किसी भी सेंटर का रिलेशन है आल इंडिया आल कास्ट यहां पर जा सकता ट्रेड मैं में लेकिन ट्रेड मैं में लिम्टिड विकेंसी होती है आपको पता ही है फिर उनका 11 नौंबर को फिजिकल फिटनेस टेस्ट पी एप्टी और पीम्टी यहां पर अपनी ट्राइल दे सकते हैं फिजिकल दे सकते हैं यहां पर 13 नौंबर को तो यहां पर यह जाएं यह सेंटर आपको बता दिया कुमाउरजमेंट सेंटर है रानी खेत रानी खेत देरादुन के पास में है उत्राखंड में ठीक है साथियो यहां पर यह बरती होन इंडिया का जो हैśnie का लार्जस्ट कंटोमेंट एरिया है और ये होली सीटी वारणाशी जो उत्र परदेश के अंदर है जिसको बनारस और कεςी यहां पर है यह जो कैंट एरिया है यह पिछली संचूरी में इसको इस्टेबलिस किया गया था यहां पर जो गोर का की थ्रड बट देखते हैं वो गोर्खा रग रूट्स देखते हैं वो चाए डोमिसाइल उनका नेपाल का हो या पूरे वारत में कहीं का भी तो इस परकार से यहां पर 42 वीक की ट्रेनिंग के लिए आते हैं यह बादूर होते हैं यह और इनके लिए सेंटर है जी टी सी 39 गोर्खा ट्रेनिं सेंटर वानासी के दवारा की जाएगी और यह बरती अगनीवीर रगूर्टमेंट रेली के तैत होगी इसके अंदर ट्रेड में की भी बरती है म्यूजिसिन की भी बरती और स्पोर्ट्स कोटा की भी बरती यहां पर साथियो और यह बरती होने वाली है 9 दिसंबर 2022 से अब फिजिकल फिटनेस टेस्ट और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा यहाँ पर 9 दिसंबर को जो नेपाल से बिलोंग करते हैं और जो पूरे बारत में कहीं से भी गोरखा है जिसके पास रिलेशन है और यह साथियों रिलेशन की बरती है जो रिलेशन के बच्चे हैं यहाँ जिनके पास में पूरे बारत में कहीं भी गोरखा है जिसके पास रिलेशन है तो यहाँ पर यह बरती देख सकता उसको 10 दिसंबर 2022 को फिजिकल फिटनेस टेस्ट और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा यहाँ पर PFT, PMT उसके बाद 11 से 12 दिसंबर 2022 को सभी के इनिसियल डो यहाँ पर जो 13 तारिक को 13 दिसंबर 2022 को टेस्ट लिया जाएगा जो म्यूजिशन के लिए बरती म्यूजिशन ओपन कोटा होता आल इंडिया आल कास्ट और उसके बाद स्पोर्ट्स परसन भी यहाँ पर आल इंडिया आल कास्ट होती है ओपन बरती होती है यह तो यह जो भ बाई यहां पर गेम के और मुजिशन की बरती ट्रेड में की बरती देखने वाले बच्चे उनका टेस्ट होगा 13 दिसंबर 2022 को उसके बाद 15 दिसंबर 2022 से मेडिकल शुरू हो जाएंगे और जो फाइनली मेडिकल फिट हो जाएंगे उनके फाइनली डोकॉमेंट चेक 9 और 10 ज सेंटर में और यह बता दिया यह सेंटर जो है 39 जी टीसी गोर का ट्रेनिंग सेंटर वानासी है ओके साथ यो आप भी किसी परकार की बरती की जानकारी या त्यारी करना चाहते हैं तो हमसे संपरक करें ओम स्पोर्ट्स कैडमी तोसाम यह हर्याना के अंदर विवानी डिस्टिक के तोसाम तसील के अंदर यह अकैडमी है आप हमें गुगल मैप पर भी सर्च कर सकते हैं ओम स्पोर्ट् के नाम से हमारा अकाउंट है टेलिग्राम वाटसब के लिए हमारा नंबर 7056-390-909-7056-390-909 धन्यवाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिये गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें